इसे यूज़ करने के बाद आपका चेहरा बिल्कुल ही गोरा और चमकदार बन जाएगा। साथ ही साथ आपके चेहरे की सारा कालापन, सारी डलनेस, सारी डार्क स्किन बिल्कुल ही रिमूव होने वाली है। Hello friends and welcome back to my channel Anupriya. Guys, आज मैं आपके लिए लेकर आ गई हूँ एक ऐसी मैजिकल रेमेडी जिसे यूज़ करने के बाद आपको चेहरे की सारी डार्कनेस रिमूव हो जाएगी, आपके चेहरे का कालापन रिमूव होने वाला है, डलनेस रिमूव होने वाली है। साथ ही साथ आपके चेहरे पे कील मुहासे, ओपन पोर्स की प्रॉब्लम भी रिमूव होगी। सो गाइस, इस रेमेडी को बनाने के लिए मैंने जो इंग्रेडिएंट्स लिए हैं वो बिल्कुल ही नेचुरली है एंड ये आपको घर पर बिल्कुल ही ईजीली अवेलेबल हो जाएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की इस वीडियो को। सो गाइस, इस रेमेडी को बनाने के लिए मैं ले रही हूँ सबसे पहले टोमेटो का जूस, यानी मैं फ्रेश टमाटर का जूस ले रही हूँ। मैं टू से थ्री टीस्पून टमाटर का जूस ले लूँगी। अगर आपको अपने फेस के लिए ज़्यादा बनाना है तो आप ज़्यादा भी ले सकते हैं। तो इस तरीके से मैं इस टमाटो का जूस को ले लूँगी। ये गाइस आपके चेहरे के सारे डार्कनेस को रिमूव करेगा। टोमेटो में एंटी एजिंग प्रॉपर्टीज़ होती है, साथ ही साथ ये हमारे चेहरे की डलनेस, डार्कनेस को रिमूव करता है, डार्क स्किन को रिमूव करता है और चेहरों को बेहद गोरा बनाता है। नेक्स्ट मैं इसमें ऐड कर रही हूँ थोड़ा सा aloe vera gel. Aloe vera gel आप फ्रेश वाला भी ले सकते हैं। मैंने लिया है पतंजलि का एलोवेरा जेल, तो मैं थोड़ा सा एलोवेरा जेल ले लूँगी एंड इसमें मैं मिक्स कर लूँगी। एलोवेरा जेल हमारे स्किन को ग्लोइंग बनाता है, साथ ही साथ ये हमारे स्किन को नेचुरली निखार देता है, हमारे चेहरे को ये बिल्कुल ही निखार देता है, हमारे चेहरे की सारी स्किन प्रॉब्लम्स को रिमूव करता है, स्किन को हाइड्रेट करता है, मॉइस्चराइज रखता है और साथ ही साथ चेहरे को बेदाग बनाता है, गोरा बनाता है। ये हमारे स्किन को बहुत ही ज़्यादा बेनिफिट देता है। तो मैं इसे इस तरीके से इसमें ऐड कर लूँगी एंड then मैं इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लूँगी। अब मैं ले रही हूँ नेक्स्ट थर्ड इंग्रेडिएंट, यानी मैं ले रही हूँ हाफ टी स्पून हनी। हनी भी एक एंटीबैक्टीरियल एंटी एजिंग होता है, ये हमारे चेहरे की रंगत को निखारता है, साथ ही साथ स्किन प्रॉब्लम्स को, कील मुहासों को भी ये दूर करता है, हमारे चेहरे को बिल्कुल ही सॉफ्टर, शाइनी एंड स्मूथर बनाने में वर्क करता है। अब मैं इस पूरे मिक्सचर को इस आइस क्यूब ट्रे में फिल कर दूंगी। इस तरीके से आपको एक ट्रे ले लेनी है आइस क्यूब्स वाली। सो मैं इसमें फिल कर रही हूँ। आपके घर पे जो भी अवेलेबल हो आप वो आइस क्यूब ट्रे ले लें एंड then आपको क्या करना है, इसे रेफ्रिजरेटर में फ्रीज़ होने के लिए रख देना है ताकि इसकी अच्छे से आइस क्यूब्स बन जाए। हमें इसे आइस क्यूब बनाना है एंड then हमें इसे यूज़ करना है। तो इस तरीके से मैं सारे ये जो फिल कर लूँगी एंड then इसे फ्रिज में रख दूँगी।
तो आप देख सकते हैं हमारी आइस क्यूब बनकर रेडी हो चुकी है। अब हमें क्या करना है, इस टोमेटो आइस क्यूब को अपने फेस पे रब करना है। कुछ इस तरीके से आपको अपने चेहरे पर इसे अप्लाई करना है, इस तरीके से रब करना है सर्कुलर मोशन में, जिससे कि आपकी चेहरे की सारी डलनेस, डार्क स्किन को, साथ ही साथ आप इसे अपने होठों पर भी अप्लाई कर सकते हैं। आपके होठों के भी कालेपन को ये दूर करेगा। ये टू इन वन है और साथ ही साथ आपके चेहरे के रंगत को निखारेगा, कील मुहासों को दूर करेगा और सारी स्किन प्रॉब्लम से रिमूव करेगा और साथ ही साथ की स्किन को गोरा बनाएगा। सो, दोस्तों आपको मेरा वीडियो कैसा लगा लाइक एंड कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। साथ ही साथ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा एंड बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा, जिससे कि मेरी सबसे पहली वीडियो आपके पास सबसे पहले पहुंचे। सो गाइस फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ में, तब तक के लिए बाय।